दिल तूटने से तो सबको ही तकलीफ होती है, लेकिन कुछ खाने की चीज़ें आपके दिल को और भी ज्यादा नुकसान पहुचा सकती हैं। अगर आप कभी सोचते हैं कि कौन सी चीज़ें आपके दिल को नुकसान पहुचा रही हैं, तो अब आप जानेंगे। हम आपको बताएंगे 6 ऐसी आम खाने की चीज़ें जो आपके दिल के लिए खतरनाख हो सकती हैं सबसे पहले हैं Trans Fats ये वो चीज़ें हैं जो आपके दिल की सहत के दुश्मन हैं आपको ये कुछ तली हुई चीज़ों, बेकरी के आइटम्स और partially hydrogenated लिखे हुए products में मिलेंगे ये आपके खराब कोलिस्टरॉल को बढ़ा सकती हैं और अच्छे कोलिस्टरॉल को कम कर सकती हैं जो arteries में blockage और heart diseases का खतरा बढ़ा सकती हैं दूसरे नंबर पर हैं meaty drinks चाहे वो soda हो, meaty chai या फिर वो fancy coffee drinks इनमें शक्कर की मात्रा बहुत ज्यादा होती हैं ज्यादा शक्कर मोटापा, सूजन और blood pressure बढ़ाने का कारण बन सकती हैं जो सब आपके दिल के लिए नुकसान दे हैं तीसरा है लाल और processed mass इनमें saturated fats और sodium होता है जो आपके दिल की बिमारी और stroke का खत्रा बढ़ा सकता है तो इनका संतूलित सेवन जरूरी है अगर sodium की बात कर रहे हैं तो ज्यादा नमक भी एक बड़ी दिक्कत बन सकता है ये सिर्फ आपके dining table पर रखा नमक नहीं है बलकि processed foods, canned soups और snacks में भी नमक की मातरा ज्यादा होती है ज्यादा नमक से आपका blood pressure बढ़ सकता है जो दिल की बिमारी का बढ़ा कारण है Pastries, cookies और cakes जैसे bakery की चीजों की महक शायद आपको लुभाए लेकिन इन में श्रक्तर, unhealthy fats और refined carbs होते हैं जो आपके वजन को बढ़ा सकते हैं और आपके दिल की problems का खत्रा भी बढ़ाते हैं आखिर में बात करते हैं शराब की अगर आप ज्यादा शराब पीते हैं तो इससे आपका blood pressure बढ़ सकता है heart failure का खत्रा हो सकता है और stroke का भी risk बढ़ जाता है तो यहाँ भी moderation ज़रूरी है याद रखिए बात सिर्फ इन चीजों को पूरी तरह छोड़ने की नहीं है बल्कि संतूलन और समझ बनी रहे ये ज़रूरी है और अपने diet में कोई बड़ा बदलाव करने से पहले हमेशा किसी health expert से सलाह ले वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और अगर आपको ये वीडियो helpful लगा तो like, share और subscribe ज़रूर करें ताकि आपको और health tips मिलती रहें